Hey everyone, welcome back. ये WangXian fanfiction my feisty omega wife है, ये उसका पार्ट टू है। फ्रेंड्स, पार्ट वन में मैंने एक वर्ड यूज़ करा था फिल्टी अल्फ़ा। वहाँ पे उसका मतलब था बैड अल्फ़ा, क्योंकि पहले विंग ने वांगजी को किसी को किल करते हुए देखा था, फिर वांगजी उसके रूम में भी आ गया था, एंड थर्ड टाइम वांगजी जो उसके साथ फ्लर्टी बातें कर रहा था। तो ऑल ओवर सभी के लिए वहाँ पे मैंने फिल्टी अल्फ़ा यूज़ कर दिया था। ये बस मैं इसीलिए क्लियर कर रही हूँ कि जब आगे फ्लर्टी अल्फ़ा आएगा तो आप कंफ्यूज ना हो जाओ कि मैं बार बार प्रोनाउंसिएशन तो चेंज नहीं कर रही ना। तो चलिए बिना देरी के शुरू करते हैं। विंग वांगजी की बातों से इरिटेट हो जाता है और वहाँ से चला जाता है। वांगजी भी जाने वाला होता है, लेकिन जाने से पहले वो जियांग फैमियान की तरफ देखते हुए बोलता है, सोच समझ के फैसला लेना, इसका निर्भर आपके राज्य पर भी करेगा। जियांग चेंग और जियांग यानली कुछ बोलने वाले होते हैं कि वांगजी उनकी तरफ देखते हुए बोलता है, क्या आपको सच में लगता है कि आप विंग को मुझसे छुपा सकते हो, या फिर ये लगता है कि कोई और विंग को और ज़्यादा मुझसे बेटर प्रोटेक्ट कर सकता है? वैसे भी हर कोई मूनलाइट की इमेजिनेशन नहीं होता। ये सुनते ही यानली पूछते, किंग आपको? वांगशी बोलता है, ना राज छुपा सकते हो ना विंग को, तुम्हारा डेमोनिक अल्फ़ा किंग हूँ मैं। ये कह के वो वहाँ से चला जाता है। जियांग चेंग अपनी मदर से बोलता है, मदर आपने कब विंग की शादी वेंचाओ से तय कर दी? आपको पता है ना कि किसी को भी नहीं पता कि वेंचाओ कैसा इंसान है। पिछले पंद्रह सालों से आज तक किसी ने उसे देखा भी नहीं है और वो एक साइको की तरह है, वो बस विंग से ऑब्सेस्ड है। मैडम यूँ बोलती है, विंग की शादी तय नहीं करी है, ना ही ऐसी कोई बात हुई है, बस बार बार वेंस की तरफ से प्रपोज़ल आ रहा था शादी का, और मैंने वेंचाओ का नाम किंग को उस वक्त रोकने के लिए कर दिया था कि फिर बाद में हम विंग की शादी किसी और से करा देंगे और कोई बहाना दे देंगे कि आखिर वेंचाओ से क्यों नहीं कराई। लेकिन किंग ने तो सारी बातें ही पलट डाली। जियांग चेंग बोलता है, तो फिर अब हम करेंगे क्या? जियांग फेमियान बोलता है, मैं विंग को किसी भी चीज़ के लिए फोर्स नहीं करने का, अगर उसे किंग से शादी करनी होगी तो भी उसकी मर्ज़ी होगी और नहीं करनी होगी तो भी उसकी मर्ज़ी होगी। नेक्स्ट मॉर्निंग वांगजी महल में ही घूम रहा होता है, तभी उसे किसी के हंसने की आवाज़ आती है। वो उस आवाज़ का पीछा करते करते जाता है तो उसे विंग दिखाई देता है जो कि रैबिट्स के साथ खेल रहा होता है, लेकिन वो बनीज़ विंग के हाथों से बार बार उछल रहे होते हैं। विंग बार बार उन्हें पकड़ने की कोशिश करता है और उन्हें पकड़ने की कोशिश में विंग एकदम फ्लोर पर गिरने वाला होता है, लेकिन जैसे ही वो टकराने वाला होता है वो नहीं टकराता, क्योंकि दो हाथ आकर उसे उसकी कमर से पकड़ लेते हैं। विंग ने डर की वजह से अपनी आंखें बंद कर ली थी, लेकिन जब उसे देखता है कि वो उसको तो कोई चोट नहीं लगी, तो वो अपनी आंखें खोल कर देखता है। वो देखता है कि वहाँ पर तो किंग खड़े हैं।
विंग वांग जी को एक क्वेश्चन लुक के साथ देख रहे होते हैं। वांग जी बोलते हैं, ओ माय लवली ओमेगा, उछलते कूदते गिरने से तो अच्छा है तुम मेरे प्यार में ही गिर जाओ। ये सुनते ही विंग मुंह बनाता है, वांग जी के हाथों को हटाते हुए बोलता है, अपने ये फिल्टी हैंड दूर रखो यू फ्लर्टी अल्फा। वांग जी बोलता है, मैंने तुम्हें बचाया है तो तुम्हें मुझे थैंक यू बोलना चाहिए। विंग बस वांग जी की तरफ मुंह बनाते हुए देखते रहते हैं। वांग जी कहता है, लगता है तुम्हें रात भर नींद नहीं आई, ठीक से सोए नहीं हो, इसलिए ऐसे फेसेस बना रहे हो। क्या रात भर मेरे ख्याल देख रहे थे? विंग कहता है, हाँ बिल्कुल तुम्हारे बारे में ही सोच रहा था कि आखिर तुम्हें ख़त्म कैसे किया जाए, खंजर से, तलवार से या छत से गिरा के। वांग जी बोलते हैं, राइट, हम छत से भी गिर सकते हैं, हम पेड़ों से भी गिर सकते हैं, इवन हम पानी में भी गिर सकते हैं, लेकिन मेरे प्यारे ओमेगा कितना अच्छा होगा कि हम एक दूसरे के प्यार में ही गिर जाएं। विंग बोलता है, कहाँ से लाते हो ये घटिया बातें? वांग जी बोलते हैं, घटिया? इन्हें मैं मेरे दिल से लाता हूँ। विंग बोलता है, हाँ तो वो भी तो घटिया है तुम्हारी तरह। वांग जी अपने दिल पे हाथ रखते हुए बोलते हैं, ऐसे मत बोलो मेरे प्यारे ओमेगा, दर्द होता है यहाँ। विंग बस वांग जी की तरफ मुंह बनाता है और मुंह बनाते हुए वहाँ से चला जाता है। ये सारी चीज़ें लैन शिचैन और शुयांग देख रहे थे। लैन शिचैन बोलता है, ये वांग जी ही है ना, इसे किसने पोजेस कर लिया? शुयांग हंसते हुए बोलते हैं, इसका पता तो मैं कल से लगाने की कोशिश कर रहा हूँ कि बार बार किंग में किसके आत्मा आ जाती है। मैंने बचपन से लेके आज तक कज़िन का ये रूप तो कभी देखा ही नहीं। उसके बाद लैन शिचैन और शुयांग दोनों ही वांग जी के पास जाते हैं। वांग जी पूछता है, ब्रदर आप? लैन शिचैन बोलते हैं, हाँ तुमने जो रिपोर्ट मंगाई थी ओमेगास के मर्डर के ऊपर वो तैयार हो गई है, और हाँ कल जश्न के दौरान भी यूनमैक स्टेट में चार ओमेगास मारे गए हैं। वांगजी बोलता है, तो अर्जेंट मीटिंग बुलाई है सभी की, हम अभी इस बारे में बात करेंगे। मीटिंग के दौरान वांगजी गुस्से में होता है, आखिर किसी को पता क्यों नहीं चल रहा कि ओमेगास के मारे जाने के पीछे और उन्हें किडनैप करने के पीछे आखिर क्या राज है। तभी एक मिनिस्टर बोलता है, किंग हम कोशिश कर रहे हैं। वांगजी बोलता है, हाँ पता कैसे चलेगा कि जब आप खुद ही इन चीज़ों में शामिल हैं और यहाँ दिखावा कर रहे हैं कि आप यहाँ कोशिश कर रहे हैं। वो मिनिस्टर पीछे हो जाता है, किंग आप क्या कह रहे हो? वांगजी बोलता है, झूठ बोलने की कोशिश भी मत करो। तो वहाँ पे शुयांग एक मैन और एक वुमेन को लेकर आता है। वांगजी बोलता है, कहो कि ये दोनों तुम्हारे साथ ही नहीं है। वो मिनिस्टर डर जाता है और पीछे हटने लगता है। वांगजी कहता है, हिलना मत। वांगजी की अल्फ़ा वॉइस सुनते ही सभी लोग डर जाते हैं। वांगजी बोलता है, अभी बताओ कि आखिर ओमेगास को तुम लोग क्यों मार रहे हो और उन्हें क्यों किडनैप किया जा रहा है।
और इन सब के पीछे कौन है? लेकिन उनमें से जो वुमेन होती है वो वांगजी पे हमला करने की कोशिश करती है। वांगजी अपने सिंहासन पर ही बैठा रहता है, वहीं से ही खुद को डिफेंस कर लेता है। ना वो अपनी तलवार उठाता है, ना कोई ज़्यादा मैजिक यूज़ करता है। वो उस वुमेन को हवा में उड़ा देता है, उसकी गर्दन को पकड़ लेता है और बोलता है, बहुत बड़ी गलती कर दी तुमने। वांगजी अपनी शक्तियों से ही उस वुमेन का गला दबाकर मार देता है। मिनिस्टर और वो मैन डर जाते हैं और अपनी जान बचाने के लिए वांगजी पे डेमोनिक शक्तियों से हमला करने की कोशिश करते हैं। वांगजी उन्हें भी हवा में उड़ा देता है और अपनी शक्तियों से उन्हें टाइटली बांध लेता है। वांगजी बोलता है, इसकी हालत देखकर भी तुम्हें समझ नहीं आया, तुम्हें लगता है कि तुम मुझे हरा सकते हो। वो दोनों खुद को छुड़ाने के लिए स्ट्रगल करते हैं, लेकिन कोई फ़ायदा नहीं होता। वांगजी बोलता है, बताओ कौन है इन सब चीज़ों के पीछे? वो पर्सन बोलते हैं, हम नहीं बताएंगे, चाहे हम मर जाएंगे। वांगजी बोलता है, देन डिज़र्व इट। वांगजी उनकी बॉडी को टाइट कर देता है, उनके गले को टाइटली दबा देता है, जिससे उनकी आंखों से भी खून आने लगता है। उनकी बॉडी ब्लू पड़ जाती है, क्योंकि वांगजी अपनी पावर्स यूज़ कर रहा था, ना कि फिजिकल स्ट्रेंथ। और उन दोनों को ख़त्म करके वांगजी ज़मीन पर गिरा देता है। ये देखते ही वहाँ पे जो सारे लोग थे वो सबके सब डर जाते हैं। वांगजी की आंखें बिल्कुल रेड हुई पड़ी थी। वो अपने डेमोनिक फॉर्म में आ रहा था। किसी को नहीं आ रहा था समझ में कि अब आगे क्या होगा। लैन शिचैन वांगजी की तरफ देखते हुए बोलते हैं, ब्रदर शांत हो जाओ, ब्रदर शांत हो जाओ। तो यहाँ पर विंग आ जाता है। जैसे ही विंग वहाँ पर आता है, सभी की नज़रें विंग की तरफ जाती हैं, क्योंकि विंग तो एक एटर्नल ब्यूटी था, तो डेफिनेटली सब लोग उसकी ब्यूटी को ही देख रहे थे। लेकिन वो तुरंत ही अपनी नज़रें नीचे कर लेते हैं, क्योंकि दूसरी तरफ से तो उनके किंग्स की डार्क आइज शो हो रही थी। वांगजी के इस रूप को देखते ही विंग एकदम से डर जाता है। वांगजी जब देखता है कि विंग उससे डर रहा है, वो धीरे धीरे खुद को शांत करने की कोशिश करता है और वो शांत होकर बिल्कुल नॉर्मल हो जाता है। लैन चैन और शू यांग पहली बार नोटिस करते हैं कि वांगजी अपने आप और वो भी इतने कम टाइम में शांत हो गया, इवन उसकी डेमोनिक फॉर्म भी। वांगजी काफ़ी ज़्यादा सॉफ्ट वॉइस में कहता है, लवली ओमेगा, मुझसे डरने की ज़रूरत नहीं है। ये दिन भर में आज तीसरा झटका था जो लैन शिचैन और शुयांग को लगा था कि वांगजी इस टाइप से भी बोल सकता है। और ये देखकर तो सारे मिनिस्टर्स भी हैरान थे, क्योंकि अभी कुछ टाइम पहले ही उन्होंने अपने किंग को किसी को इस तरह से ख़त्म करते हुए देखा था और नेक्स्ट मोमेंट ही उनके किंग विंग से ऐसे बातें कर रहे हैं जैसे विंग कोई बेबी हो। और उन्होंने पहली बार अपने किंग की इस टाइप से वॉइस सुनी थी।
विंग तो बस वांगजी को ही देखे जा रहा था, उसने कोई आंसर नहीं किया था। वो बस देख रहा था कि वांगजी क्या से क्या था। वांगजी इस चीज़ को नोटिस करता है और बोलता है, my beautiful and lovely omega, अगर मुझे देखना हो गया है तो प्लीज़ बता दो कि तुम यहाँ क्या कर रहे हो। वांगजी ने प्लीज़ बोला। ये सुनते ही तो शू यांग और लैन शिचन और भी ज़्यादा झटके में हो रहे थे। वो सोचते हैं, वांगजी सही में पोजेस्ड हो रहा है क्या, या ये फिर कोई और है? विंग बोलता है, मैं तुम्हारा ओमेगा नहीं हूँ। वांगजी बोलता है, ओके, कम से कम तुमने आंसर तो किया। विंग मुंह बनाता है। वांगजी बोलता है, तो चलो अब इस चीज़ का भी आंसर करो कि तुम यहाँ क्या कर रहे हो। विंग बोलता है, मैं यहाँ इसलिए ही आया था क्योंकि मैंने भी वो न्यूज़ सुनी थी कि कल जश्न के दौरान भी चार ओमेगा मारे गए। मैं इसीलिए ही आया था कि आखिर ओमेगास को इतनी सिक्योरिटी क्यों नहीं दी जा रही है कि वो इतने ज़्यादा उनके मर्डर हो रहे हैं। वांगजी बोलता है, इस चीज़ का सोल्यूशन निकाला जा रहा है और इस चीज़ का पता लगाने की कोशिश की जा रही है विंग, की जा रही है, लेकिन ओमेगास भी तो मर रहे हैं ना। वांगजी बोलता है, तो फिर तुम क्या चाहते हो? विंग बोलता है, नॉर्थ ईस्ट। वांगजी बोलता है, क्या? विंग बोलता है, नॉर्थ ईस्ट में सबसे ज़्यादा ओमेगा मारे जा रहे हैं, इसका मतलब वो पर्सन कहीं ना कहीं नॉर्थ ईस्ट से रिलेटेड है। मैं अपनी मून पावर से वहाँ पे एक वॉल क्रिएट कर सकता हूँ, लेकिन उसके लिए मुझे आपकी पावर की ज़रूरत होगी। वांगजी पूछते हैं, मेरी पावर की क्यों? विंग बोलते हैं, वो इसलिए क्योंकि मेरे पास मेरी सारी ताकत नहीं है, तो वॉल वीक बनेगी, उसे कोई भी तोड़ सकता है, लेकिन अगर वो आपके डेमोनिक पावर के साथ बनेगी तो उसे कोई जल्दी से ब्रेक नहीं कर सकता, क्योंकि फिर वो मून शील्ड का काम करेगी। वांगजी बोलता है, और मैं ऐसा क्यों करूँ? विंग बोलता है, और क्यों नहीं करोगे तुम? तुम हमारे किंग हो। वांगजी बोलता है, फाइनली तो तुम मुझे अपने किंग के रूप में कंसिडर करते हो। विंग बोलता है, हाँ मैं करता हूँ, अगर तुम मेरे साथ फ्लर्ट ना करो। वांगजी बोलता है, तुम हो ही इतने क्यूट, मैं ही क्या करूँ? जियांग फैमिली और मिनिस्टर सोचते हैं, किंग भूल गए क्या, हम भी यहाँ हैं, वो यहाँ ओपनली फ्लर्ट कर रहे हैं। लैन सोचते हैं, पिछले तेईस सालों में तो मैंने इतने इमोशन देखे ही नहीं अपने ब्रदर में जितने यहाँ एक दिन में देखने को मिल गए मुझे। वांगजी बोलता है, मैं तुम्हारी मदद करूँगा, लेकिन बदले में मुझे क्या मिलेगा? विंग विंग बोलता है, तुम किंग हो, तुम्हें अपनी जिम्मेदारियाँ समझनी चाहिए। वांगजी बोलता है, पर मेरी भी तो कुछ ख्वाहिशें होती हैं। विंग बोलता है, तो फिर तुम्हें क्या चाहिए? वांगजी बोलता है, तुम। विंग बोलता है, यहाँ मजाक नहीं चल रहा किंग। वांगजी बोलता है, मैं मजाक कर भी नहीं रहा, मैं सीरियस हूँ। ये कहकर वांगजी वहाँ से चला जाता है। जियांग चेंग विंग के पास आते हुए बोलता है, तुम्हें कोई ज़रूरत नहीं है उससे शादी करने की, मैं तुम्हें हमेशा प्रोटेक्ट करूँगा। जियांग फैमियान बोलते हैं, सन अगर तुम्हें कुछ नहीं करना तो क्या हम तुम्हें यहाँ से दूर भेज सकते हैं, क्योंकि यहाँ पे काफ़ी सारे लोगों की नज़र तुम पे आ चुकी है। विंग बोलता है, और उसके बाद उसके बाद किंग आपका क्या हाल करेंगे?
मैडम यूँ बोलती है, आइंग उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, अगर तुम्हारी मर्ज़ी नहीं है तो तुम्हें शादी करने की कोई ज़रूरत नहीं है। विंग अपनी आंखें बंद करता है, कुछ सोचता है, उसके बाद बोलता है, मैं शादी करने के लिए तैयार हूँ। यानली बोलती है, आइंग खुद को फोर्स मत करो। विंग बोलता है, शिजे मैं खुद को फोर्स नहीं कर रहा हूँ और वैसे भी वो मुझे कर क्या सकता है। यानली बोलती है, वो एक डिमोनिक अल्फ़ा है। विंग बोलता है, वो बस एक फ्लर्टी अल्फ़ा है। उसके बाद विंग वांगजी के पास जाते हैं। वांगजी उस वक्त चाय पी रहा होता है। वांगजी जाकर चाय के कप को वांगजी से अलग कर देता है। वांगजी देखता है कि विंग को, वो बोलता है, तुम यहाँ क्या कर रहे हो? विंग बोलता है, मैं तैयार हूँ। वांगजी बोलता है, किसके लिए? विंग बोलता है, शादी करने के लिए। वांगजी एकदम से खुश होकर उछल जाता है। विंग बोलता है, ज़्यादा खुश होने की ज़रूरत नहीं है, मैं तुमसे शादी तो कर लूँगा, लेकिन मुझे तुम्हारे साथ कोई फ़िज़िकल रिलेशन नहीं रखना है। ये सुनते ही वांगजी को बुरा तो लगता है, लेकिन वांगजी बोलता है, ओ माय लवली ओमेगा, मुझे भी इस तरह से कोई रिलेशनशिप नहीं रखना है जिसमें कि लव ना हो। लव मेरी तरफ से तो है पर तुम्हारी तरफ से नहीं है। मैं इंतज़ार करूँगा तुम्हारा। विंग बोलता है, तो पहले इंतज़ार नहीं कर सकते, बाद में शादी कर लेना। वांगजी बोलता है, नहीं, क्योंकि मैं हमेशा चाहता हूँ कि तुम मेरे सामने रहो। विंग बोलता है, इसमें कोई शक नहीं है कि तुम पागल हो। वांगजी बोलता है, हाँ, तुम्हारे प्यार में। विंग बोलता है, और मुझे कभी तुमसे प्यार हुआ ही नहीं तो फिर क्या होगा? इस पर वांगजी विंग को कुछ नहीं कहता। वो आकर सीधा विंग को गले लगा लेता है, अपनी नोज़ को उसकी नेक में ले जाता है और स्मेल करने लगता है। वांगजी के अल्फ़ा फैंग्स बाहर आते हैं, लेकिन वो विंग को टच नहीं करते। आंखें लाल हो जाती हैं और वो बोलता है अपने दिमाग में कि कभी तो होगा। तो गाइस आज के लिए बस इतना ही। अगर आपको ये पार्ट पसंद आया है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। Thank you.